जिन्होंने सबको हंसाया, हंसा हंसा के पागल कर दिया, उन्हीं की दास्तां है ये। जन्म का नाम सत्य प्रकाश श्रीवास्तव। जी हाँ, एस पी श्रीवास्तव, जो आगे जाकर बने Raju Srivastava. Raju Srivastava का जन्म पच्चीस दिसंबर सन उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ। इनके पिता श्री रमेश चंद्र श्रीवास्तव बलई काका के नाम से बड़े मशहूर थे। वो खुद एक बहुत ही पहुंचे हुए कवि थे और कानपुर में अक्सर कवि सम्मेलनों में रमेश चंद्र श्रीवास्तव उर्फ बलई काका कविताएं पढ़ा करते थे। बचपन से ही राजू श्रीवास्तव को बोलने चालने का शौक था। अक्सर लोगों को यह हंसा दिया करते थे, पर अभी कॉमेडियन बनने का सपना या प्रोफेशन बहुत दूर था। अक्सर राजू श्रीवास्तव अपने टीचर्स की नकल उतारा करते थे। कभी कभी स्कूल में जो क्रिकेट मैच होते थे उसकी कमेंट्री के लिए इन्हें बुलाया जाता था। धीरे धीरे ये शौक आगे बढ़ा और अक्सर कानपुर में किसी की बर्थडे पार्टी हो या कोई फंक्शन हो तो राजू श्रीवास्तव को बुला लिया जाता था कि आओ बैठो, जरा हंसी मजाक करो। राजू श्रीवास्तव हंसी मजाक जरूर करते और अक्सर आने में लेट हो जाते और तब इनकी माँ से इन्हें अच्छी खासी डांट पड़ती। चूंकि इनके पिता खुद कवि थे तो वो अंदर ही अंदर राजू के हुनर को पहचानते थे, पर माँ मुखालफत करती थी। उनका ये कहना था कि पढ़ाई लिखाई करो, कुछ काम धंधा करो, I A S I P S बनो, अपना नाम करो। पर सब इस बात से बेखबर थे कि राजू श्रीवास्तव बड़े संघर्ष के बाद एक ऐसा नाम करेंगे कि वह नाम सदा हंसाता रहेगा। राजू श्रीवास्तव की जिंदगी बदल गई जब इन्होंने फिल्म शोले देखी। फिल्म शोले में अमिताभ बच्चन के किरदार जय से ये इतने मुतासिर हुए कि उनकी मिमिक्री शुरू कर दी। बाद में जाकर इन्होंने कई स्किट्स तैयार किए फिल्म शोले पर ही आधारित और उन सभी ने सबको लोटपोट कर दिया। राजू श्रीवास्तव को पचास रुपए ने समझा दिया था कि उनका यह हुनर आगे जाकर एक प्रोफेशन बन सकता है। एक फंक्शन में ये गए, इन्होंने लोगों की नकल उतारी, खूब हंसाया और एक भले मानस ने आकर इन्हें पचास रुपए दे दिए। राजू समझ नहीं पाया कि ये पचास रुपए रखने के लिए दिए गए हैं या वाकई दे दिए गए हैं। इन्होंने पूछा तो उस आदमी ने कहा कि अरे भाई, तुम्हारा मेहनताना है, तुमने यहाँ पर इतना मनोरंजन किया हमारा, तुम ये पचास रुपये रखो। वहां से राजू को समझ में आ गया कि आगे जाकर ये एक प्रोफेशन भी बनाया जा सकता है। कानपुर शहर में राजू श्रीवास्तव का खूब नाम हो गया था और उसके बाद इन्होंने सोचा कि अगर इसी तरह से मैं स्टेज शोज करता रहूंगा तो इलाहाबाद, गोरखपुर, बहराइच, उन्नाव में मेरा नाम हो जाएगा, लेकिन उसके आगे कहाँ जाऊंगा। और तब इन्होंने निर्णय लिया कि ये मुंबई आएंगे। सन उन्नीस सौ बयासी में इन्होंने मुंबई में अपना कदम रखा। संघर्ष का दौर बड़ा ही कड़ा था, लेकिन इनका मन खुला था। इन्होंने आते ही लोकल ऑर्केस्ट्रास के साथ जुड़ने की कोशिश की। वहां पर अमिताभ बच्चन की ये मिमिक्री किया करते थे और उन्हें अक्सर जूनियर अमिताभ के नाम से ही इंट्रोड्यूस किया जाता था।
अस्सी के दशक में ही कुछ फिल्मों में ये नजर आए, खासतौर पे तेजाब और मैंने प्यार किया। फिल्म्स में तो इन्हें छोटे मोटे किरदार ही मिल रहे थे और टेलीविज़न पर भी हल्के फुल्के से शोज़, स्टेज शोज़, फिल्म्स के छोटे मोटे रोल और टीवी पर हल्का फुल्का काम करते हुए राजू श्रीवास्तव ने अपने हुनर को इतना मांझ लिया था कि जब the great Indian laughter challenge ये कॉमेडी टैलेंट शो टीवी पर आया तो इन्होंने सबको हिला के रख दिया। कॉमेडी की दुनिया पूरी तरह से बदल दी। टेलीविज़न पर ऐसा हंगामा मच गया कि आगे जाकर हर एक चैनल पर कम से कम एक कॉमेडी शो आने लगा। राजू श्रीवास्तव जरूर सेकंड रनर अप आए थे इस कंपटीशन में, लेकिन दिलों को जीतने में राजू नंबर वन ही रहे। स्टेज शोज हों, प्राइवेट फंक्शंस हों, देश हो विदेश हो, राजू श्रीवास्तव अपने हुनर से सबको हंसाते रहे हैं। थोड़ा सा गाकर, थोड़ा सा नाचकर, थोड़ी सी mimicry करके, थोड़ी सी आम जिंदगी की चीज़ों को उठाकर राजू श्रीवास्तव हंसी की ऐसी खिचड़ी सामने रखते हैं कि लोग चटकारे ले लेकर हंसते हैं। अपना एक अलग मकाम बनाने के बाद राजू ने पॉलिटिक्स में भी थोड़ी हरकत की, पर इनकी कॉमेडी हमेशा इन पर हावी रही। हास्य कलाकारों में राजू श्रीवास्तव का एक अनछुआ मकाम रहेगा। महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्तानें जानने के लिए सब्सक्राइब करें People and History.